हेलोगाज वेकम बैक अगें टू मनोर जर्णी मनोर जर्णी में आपसे बहुत-बहुत स्वागत है तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं जैपुर की कुछ पेमस टैंपल्स एंड ट्यूरिस्ट प्लेसेज तो आए ये सबसे पहले देखते हैं मोती डूंगरी गनेश मंदर और बेल्डा मंदर तो अब हम एंट्री करने जा रहे हैं बेल्डा मंदर में हमारे इस वीडियो में हम आपको जो भी प्लेसेज दिखाएंगे हम आपको उसके नाम सहित दिखाएंगे हमारा ये वीडियो जो है ये है सन 2005 का और आप देख सकते हैं हमारा जो जैपूर था पहले कैसा था और बहुत बदल चुका है और हम आपसे अनुरोथ करते हैं कि आप जैपूर को विजिट करें और यहां की फेमस टैंपल्स और टूरिस प्लेसेज देखें अब आप देख सकते हैं सन 2005 में त्री मूर्ती सरगेल पहले कैसा लगता था तो आप हमारी इस वीडियो का इन तो जरूर देखते रहें क्यूंकि हम आपको हमारी इस वीडियो में जैपूर की कुछ ट्यूरिस प्लेसेज दिखाने वाले हैं तो अभी हम एंट्री कर चुके हैं जैपूर के राम निवास गार्डन में और अब हम यहां पर देखेंगे जैपूर का अलबर टॉल जो की एक म्यूजिएम है और यहां पर काफ़ी सालों पुरानी एक ममी रखी हुई है और यहाँ पे कई पुरानी वैपन्स, मूर्तियां रखी हुई है जिसको देखने के लिए यहाँ पे काफी सारे ट्यूरिस्ट आते हैं तो अब हम जा रहे हैं त्रिपोलिया गेट से बड़ी चौपड जहाँ पर आज मैटरी शेशन बन चुका है तो आप देख सकते हैं पहले बड़ी चौपड कैसी थी और अब कैसी है तो अब लीजी अब आचुका है हवा महल जो की जैपूर का वन आफ दे बेस्ट ट्यूरिस्ट प्लेसिज है तो अब हम एंटरी कर रहे हैं जैपूर की गोविन देव जी के मंदर के तरफ जहाँ पर आप जंतर मंतर, सीटी पैलेस और गोविन देव जी का मंदर देख सकते हैं कि ऑंट आप लोविन देख सकते हैं तो आप सबी को हमारे वीडियो कैसे लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें तो अब हम जा रहे हैं जैपुर के आमेर फॉट की तरफ और आप रास्ते में जल महल और कनक घाटी देख सकते हैं जो की हमारा जैपुर ट्यूरिस प्लेस है तो यह आप देख सकते हैं यह है कनक घाटी और यहाँ पर बेटा फिल्म की शूटिंग हुई थी और इसमें जो सॉंग था कोयल सी तेरी बोली सॉंग को फिल्माया गया था फिल्माब बोली सॉंग स्कतना जैपो प्लिंग बोली सा गषा कर दाटी तेरी दो noise लिए थी किस्ते तो अब हम जा रहे हैं आमेर कोट के तरफ और आप रसमें से देख सकते हैं यहां पे हाती जा रहे हैं और यहां पर पास में ही हाती गाओं है जहां पर आपको बहुत सारे हाती देखने को मिलेंगे तो हाथी गाओं नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि आपको यहां पर 24 आज एलिफैंट एलिफैंटी एलिफैंट दिखेंगे तो आप हमारी स्वीडो में देख सकते हैं आमेर फॉर्ट आज चुका है और यहां पर पास में ही मावटा है जहां पे आपको कई सारे हाथ ही नहाते हुए और इंजॉय करते हुए देखने को मिल सकते हैं आमेर पीड़ के अंदर आप पैधल भी और टू वीलर और फोर वीलर से भी आप जा सकते हैं और एलिफेंट की सफारी करते हुए भी जा सकते हैं आमेर फॉर्ट के अंदर शीला माता का मंदिर है जिसका निर्मान सवयमान सिंग दित्ते द्वारा किया गया है यहां पर कई फिल्मों की शूटिंग हुई है जैसे जोदा अगबर एक्सेक्टरा और यहां पर भूल भूलया भी है जो की ट्यूरिस्टों को आकरशित करती है करते है झाल झाल तो आप देख सकते हैं ओम टावर जिसे गूमने वाली बिल्डिंग भी कहते हैं झाल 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 तो आप से भी को हमारी वीडियो कैसी लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना तो ऐसी वीडियो के साथ हम आप से फिर मिलेंगे जब तक के लिए जय हिन जय भारत झाल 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 झाल